तो वेल्कम बेक टू में चैनल गाइस उमीद करता हूं भाई आप अच्छे होंगे बाई अपना ख्यार रख रहे होंगे तो भाई यह है हमारे सामने भाई आज है एक्सलिक्स जीटा सीएंजी बाई मैनुवल में जीटा मतलब बेस मोटर में बाई सब कुछ आता है इसमें जीटा प्रिक्स में उर और खर चाहिए वाई इसकार में आपको इंबरेज भी जादा मिल जाएगी सब कुछ मिल जाएगा वाई की सीएंजी और पैट्रॉल का रेटे बराबर ही ने लेकिन वहीं सीएंजी का जो है वह एक कीलो में 26 Kilometer चलती है लेकिन पैट्रोल में वही अठारा उननीच के अबरेज देती है ने तो भाई ये सुक बस एंजी गालों को मिलता है लेकिन वो थोड़ा से कम है लेकिन होता है तो भाई मुद्देगी बात करते हैं भाई रिव भाई एक्सल 6 का भाई उपर देखते हैं भाई वही आपको रूफ रेन मिल जाएगी और या बाकी पीछे आपको शार पर एंटीना मिल जाता है बोडी की लडी बाकी इधर आते हैं तो भाई आपको एक यह विंड्शील्ड मिल जाती है याप ए नोन पॉल्यूटिंग वी कल गश्टिकर है यापकी दो वाई पर दो वाश्वर मिल जाते हैं इधर जो कि ठीक है सुजुकी का बड़ा सा लोगो यहां पर क्रोम की ऐसे लाइन आ रही है स्राउंडिंग में भी आ रही है कुछ ऐसे दिखती है यह निचे 60 डिगरी कैमरा नहीं आता इसमें कुछ ऐसी इसकी डोट-डोट में रेटंगल में ग्रिल दे रखें निचे आते हैं तो यहां पर आपको DRL मिल जाती है daytime running light और यहां पर आपको यह low beam में मिल जाती है दो और यह दो high beam पर मिलती है जो इनका throw है वो बहुत बड़ी है बहुत ज़्यादा भी नहीं कह सकते हैं लेकिन हाँ ठीक ठीक बहुत अच्छा मिल जाता है आपको यहां पर है हेलोजन इंडिकेटर मिल रखता है कुछ ऐसे दिखता है बाकी side में आते हैं तो यहां पर आपको alloy wheel मिल जाते है भाई इसके उपर ज्यादा attraction है यहां पर आपको 16 इंच के इसके अंदर machine cut alloy wheel मिल जाते हैं आपको इसमें MRF का tire मिल जाता है इसका साइज है कि 105 में 60 और 16 कुछ इसका tire section है बाकी कुछ ऐसे दिखती है बाकी इसका main attraction आता है फिर आपकी क्लाइडिंग यह मोटी-मोटी इतनी मोटी कुछ इसकी क्लाइडिंग दे रखे जो की एंड तक जाती है फ्रंट से लेके rear तक कुछ ऐसे दिखती है जो आपको इसलिक सा indicator मिल जाते है कुछ ऐसे दिखता है और यह adjustable और retractable आपको electrically मिल जाते है मिलती है आपको normal black मिलते है और ए पिलर आपको वही body color मिलता है बी पिलर आपको blackout मिलता है एंड सी पिलर भी आपको कुछ ऐसा blackout में ही मिलता है बाकी door handle की बात करते हैं तो यहां पे आपक chrome के door handle मिल जाते हैं कुछ ऐसे दिखते हैं और यहां पे आपको keyless entry भी मिल जाती है कुछ ऐसे दिखते हैं नीचे आते हैं तो यहां पे silver color की side colliding दे रखी है बाकी नीचे black and silver का और आपके अंदर mud flat भी कुछ ऐसा दे रखा है company fitted कुछ ऐसे दिखते हैं आपको ऐसे series में नह लगाना होता कुछ ऐसे दिखती है side में से बाकी पीछे का डोर इसका बहुत लंबा सा है कुछ ऐसे दिखते हैं और बाकी यहां पे पूरा एक बड़ी window दे रखी है जिससे हमार व्यू के लिए राए बाकी इसका quarter glass है कुछ ऐसे दिखते हैं यहां पे कुछ ऐसा design दे रख इसे बाकी full tank capacity की बात करते हैं वह यह आपको 45 liter की मिल जाती है आपको कुछ ऐसी मिलती है बाकी same tire size आपको पीछे मिल जाता है MRF का 16 इंच का ही वह इसे बाकी पीछे real profile पे आते हैं तो आपको उपर आपको उपर sharpen antenna मिल जाएगा body colored है और यहां पे आपको दो roof rail मिल जाती है जो की functional है ऐसे दिखावट ही नहीं है और नीचे बात करते हैं तो यहां पे high stop lamp मिल जाता है washer के साथ और यहां पे wiper है defogger CNG की badging जो की है वेरेंट में यहां पे आपको chrome की line मिल जाती है और यहां यहां पे piano flag की finish में इधर का यह part दे रखा है यहां पे थोड़ा आगे की मुकाबले पिछे छोटा सूसुकी का logo दे रखा है यहां पे कोई कुछ ऐसा दिखता है यह नीचे आपको keyless entry का एक button भी दे रखा है इधर और यहां पे boot open कर सकते हैं आप यहां से और यहां पे दो hello जानी आपको यहां पे bulb मिलते हैं यहां पे बात करते हैं आपते हैं आपको एक्सर 6 की badging मिलती है smart hybrid की इस variant में आपको badging नहीं मिलती है क्योंकि यह CNG का वेरिट है यहां पे आपको nexa का sticker मिल जाते है कुछ ऐसा बाकि यहां पे बात करते हैं तो यहां पे आपको एक reflector मि जाते हैं कुछ ऐसी जलती है यह L में बाकि यहां पे चार डोट LED यह ब्रेक लैंप है यहां पे आपको halogen indicator मिलता है और रिवर्स लैंप है यह भी आपको halogen मिलता है कुछ ऐसी मिलती है यहां पे नीचे यहां पे आपको इस kit plate silver करके मिल जाती है सेम वही 4 डोट कुछ ऐसी दिखते हैं यहां पे बाकि नीचे यहां पे दो रिफ्लेक्टर में जाते हैं खड़े हुए हैं दो यहां से चलते हैं अंदर कुछ ऐसा है यहां पे क्रोम का डोर हैंडल मिल जाता है कुछ ऐसा दिखता है और इसका यह बिलू वाला है यहां पे बढ़िया लगता है यह ग यहांपे आपको आमरे में दे रक है कुछ ऐसे दीखते हैं यहां पर आपको मार्वल निश मिल जाती है यहां पर बिश्वर शार्ट的 है यहां पर क्रोम डॉर हैंडल में जाता है यहां पर nightlysm अर्ऑÓ कर सकते हो दोर को यहां पर आपको इलेक्ट्रिक्ली अट्यास्टेबल, ओर वीमगे कंट्रोल मिल जाते हैं, यहाँ इन लोक-उनलोकका बटन है, यहाँ पर ओट्ग आयांटाउ Cash breaths近ありがとう, राधी टावेल एक वन लीटर बाटर वोटल की डेडिगेटिड जगा मिल जाती है यहां पर आपको कुछ समार रखने के लिए जगा मिल जाती है कुछ ऐसे दिखती है बाकि इसके अंदर दो ट्वीटर चार स्पीकर का सेटप आता है कुछ ऐसे दिखता है बाकि यहां पर कुछ इसकी CNG की इंस्ट्रक्शन दे रखे वार्निंग वगएर इन चीज़ों हमें याद रखनी है बाकि कुछ ऐसे दिखती है यहां पर इसका टायर प्रेशर वगएर दे रखा है बाकि कुछ ऐसे दिखती है यहां पर सीट आपको कुछ ऐसे हाइट अड़ और मिल जाती है आपको मतलब की six way आपको सीट मिल जाती है manually operated कुछ ऐसी सीट मिल जाती है fabric seat है पन्यवली लगा रखी है semi fabric बोल सकते हैं क्योंकि आपकी आदी ये fabric है आदी leather की है जो की बढ़िया है मैं own कर चुका हूँ इस गाड़ी को बता सकता हूँ बाकी नीचे आपको dead paddle भी दे रखा है ABC paddle के साथ यहाँ पे आपको कुछ space मिल जाती है यहाँ पे CNG to fuel petrol पे करने का option मिल जाता है यहाँ पे traction on and off का button दे रखा है जो की अच्छा है ओफ करने का ही है ओन तो करने का है नहीं बाकी यहाँ पे headlight leverer दे रखा है जो की अच्छी बात है बाकी यहाँ पे आपको push start stop का button दे रखा है इंजनी start stop का यहाँ पे surround में chrome की badging दे रखी है कुछ ऐसे दिखती है यह जाता है आपको यहाँ पे आपको silver start and finish और यहाँ पे marvel finish मिल जाती है यहाँ पे आपको कुछ ऐसा ORV मिल जाता है और आपको नीचे ही यहाँ पे petrol भरवाने के लिए button दे रखा है बाकी steering wheel की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको gate को बंद कर लेते हैं यहाँ की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको speedometer और odometer मिल जाता है आपको RPM meter के साथ यहाँ पे आपको CNG का option मिलता है यहाँ पे आपको petrol का option मिलता है कुछ ऐसा दिखती है यह बाकी कुछ ऐसा दिखता है यहाँ पे steering wheel की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको Suzuki का कुछ ऐसा logo मिलता है Surround में Chrome की finish है Left hand side आपको cruise के control मिल जाते है और Left hand side आपको audio से infotainment system से related control मिल जाते है कुछ ऐसे दिखते हैं यहाँ से आप call उठा और काट सकते हैं यहाँ पे आप voice command दे सकते हैं कुछ ऐसे दे रखी यहाँ पे आपको Tom model में silver finish आती है कुछ ऐसे दिखती है gear knob की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको manual मिलती है CNG में जो की 5 state, 5 speed manual gearbox मिल जाते है यहाँ पे बात करते हैं infotainment system की इसके अंदर apple car play, android auto मिल जाता है यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे safety का बटन दे रखा है और यहाँ पे hazard बटन दे रखा है यहाँ नीचे आते हैं तो यहाँ पे climate control AC दे रखा है नीचे आते हैं तो यहाँ पे USB का port दे रखा है और 12V का power socket दे रखा है कुछ ऐसा दिखता है यहाँ पे उपर बात करते हैं तो यहाँ पे manual IRVM मिल जाता है और यहाँ पे आपको ticket holder मिल जाता है यहाँ पे Sun visor मिल जाता है आपको दो यहाँ पे light मिल जाते है 1-My इस कि quick दिखता है यहाँ भार्ट करते हैं यहाँ पे Brendan नकुझछ मिल जाता है आपको और यहाँ पे gegen attracts के साथ आपको साथ कुछ ऐसा बीसान की जगा दे रखिए यहां पहुए आपको टों मॉडल में Cliff लाइम मेट कन्ट्रूल सीट मिल जाते हैं गलब भोक्स की बात करते हैं कुछ ऐसा मिलता हैं बाकि कुछ ऐसे दिखते हैं एक कुछ ऐसे दिखता है क्रोंटिक के साथ ऐसे च पोलते हैं और पीछ इस पेचे चलते हैं तो कुछ यहाँ पे आपको ऐसी ट्रिम मिलती है हाड प्लास्टिक की है यहाँ पे यहाँ पे सोफ्ट अच दे रखा है लेकिन यहाँ पे मारवल फिनिश नहीं दे रखा है जो सिल्वर आगे मिलती है यहाँ पे आपको नोर्मल पावर विंडो मिलती है यहां पे chrome handle मिलते है यहां पे वो ही कुछ space मिल जाते हैं और यहां पे 1L की water bottle की जगा दे रखते हैं आपको कुछ ऐसी इसकी अंदर से captain seat मिल जाते है कुछ इसकी इसे थोड़ा पीछे कर लेते हैं वह या गया वाली आपको semi ladder seat मिल जाते हैं अंदर कुछ space देखते हैं तो कुछ ऐसा दे रखते हैं आपको कुछ ऐसा space मिल जाता है यहां पे आपको फोन रखने के लिए जगा भी अगर आपको charging पर लगा रहे हो तो भाई आपको जागा भी चाहिए कुछ मिल जाती है और नीचे इसके अंदर battery package नहीं आता है तो आप नीचे को नीचे आपको fire के लिए दे रखता है कुछ ऐसे दिखते हैं को driver side कुछ ऐसे मिलती है आपको यहां पे आपको चार AC event मिल जाते हैं कुछ चाहिए अईम bestimm मिलती है यह पीचे चलते यहां पर एक आफ को ठीक ठाकी स्पेस मिल जाता है कुछ अई चुछ ऐसा याँ यहां पर these two यहां पे एक water bottle की जगह दे रखी और एक ही यहां पे 12 वोट का power socket दे रखा है और पीछे आपको head rash भी दे रखा है जिसे आप इसको उपर करके इधर इस lever को उपर करके इसकि goretrack भी कर सकते हैं जो की अच्छी बात है बाकि इसका भार का space देखते हैं तो कैसा space देख लेता है कुछ कैसा मिलता है आपको यहां पे open करते हैं तो यहां पे आपको CNG का यहां पे मिल जाती आपको tank कुछ ऐसी है लेटर आपको mention हो जाएंगे कितने लेटर किया है कितने केजी किया है तो भाई कुछ ऐसे यहाँ पे triangle मिल जाते हैं यहाँ पे आपको jack वगएर मिल जाते हैं इसके अंदर यहाँ पे यह हड जाता है कुछ ऐसे मिलती है यह बाकि इसका bonnet का space मिलता है है कुछ ऐसा वो देख के अंदर पड़ा लैम मिल जाता है नीचे कुछ ऐसा दिखता है यह बाकि बोनट खोल लेते हैं कुछ कैसा बोनट मिलता है इसके अंदर कुछ इसका 1.5 लीटर पैट्रोल नैचुरल एस्परेटेड इंजन मिल जाता है कुछ ऐसा इसका कुछ ऐसा दिखता है यहां पे CNG वगएर की कुछ ऐसी दे रखा इदर कुछ ऐसा दिखता है बाकि यहां पे आपको प्रोपर इंसुलेशन वगएर दे रखिया है तो भाई आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी तो लाइक करना शेर करना और सब्सक्राइब करना मत बोलना केर अबाउट कार्स को थैंक यू सो मच पोर वाचिंग